हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज की इस वीडियो में कुछ ऐसे नए टिप्स एंड ट्रिक्स लेके आए हैं। साथ ही हम कपड़े सुखाने का कुछ ऐसा जुगाड़ लेके आए हैं जिससे हम कपड़े आसानी से सुखा सकते हैं। और अभी बरसात का मौसम है तो बहुत ज़्यादा झंझट रहता है कपड़ों को बाहर सुखाना, अंदर सुखाना। तो आज आपकी ये वाली टेंशन भी ख़त्म हो जाएगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पे देखिए मेरा पहला टिप्स होगा इस तरह के स्टैंड को लेकर। जो हम बर्तन रखते हैं तो वही मैंने स्टैंड लिया है और मेरे पास में देखिए ये एक्स्ट्रा में था और मैं इसका यूज़ नहीं कर पा रही थी। तो अब मुझे मौका मिला है इसको यूज़ करने में, तो सोचा मैं आपको इस साथ भी शेयर करूँ। क्या करना है कि देखिए इसके लिए हम लेंगे एक डोरी। तो कोई भी आप डोरी ले लीजिए। यहाँ पे देखिए मैंने ये वाली डोरी ली है और अगर आपके पास ये वाली डोरी नहीं है तो इसकी जगह पे आप देखिए सूतली ले सकते हो या फिर जो बेडशीट होती है पुरानी उसकी पट्टियाँ कट कर लीजिए, वो भी आप ले सकते हो। यहाँ पे देखिए मैंने डोरी को ले लिया है और किस तरह से हमें ये लगाना है वो भी आप देख लीजिए। देखिए मैंने एक बॉक्स छोड़ा है और दूसरे वाले में हमें देखिए इस तरह से डोरी को निकालना है। देखिए इस तरह से। तो देखिए डोरी को बाहर की तरफ कर लिया है और अब हमें फिर से इसको अंदर लेके आना है। तो दो बॉक्स हम छोड़ देंगे और तीसरे बॉक्स से हम ये डोरी को निकालेंगे। देखिए इस तरह से। तो निकालने के बाद सेम हम इस तरह से ही इनमें से निकालेंगे। तो दो बॉक्स मैंने छोड़े हैं और तीसरे वाले में मैंने इससे डोरी को निकाल लिया है। देखिए इस तरह से। और निकालने के बाद देखिए हमें इसको अच्छे से टाइट करके फिर हमें दो बॉक्स फिर से इसके छोड़ने हैं और फिर डोरी को अंदर से इसको लेके आना है। देखिए निकाला और अब हमें क्या करना है कि दो बॉक्स को हम छोड़ देंगे और तीसरे वाले में से हम डोरी को निकालेंगे इस तरह से। निकाल लिया और फिर हमें जो सीधी साइड रहती है इसकी सेम दूसरे साइड में हम इसको इस तरह से निकालेंगे। तो देखिए अब हमें क्या करना है कि दो बॉक्स हम इसके और छोड़ देंगे, एक दो, और तीसरे वाले में हम ये डोरी को डालेंगे। देखिए इसमें से। तो मैं देखिए पूरी कोशिश कर रही हूँ आपको समझाने के लिए। तो अगर आपको समझ में आ रही है तो ज़रूर आप इसे ध्यान से देखिएगा और ज़रूर ट्राई करिएगा। और देखिए अब हमें डोरी को हमने निकाल लिया है और फिर हम क्या करेंगे, सेम जो हमने फर्स्ट में किया था वैसे ही हम ये सेकंड में भी करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने दो बॉक्स छोड़े हैं और तीसरे वाले में मैंने डोरी को निकाला है। सेम हम सामने की साइड में भी इस तरह से करेंगे और करने के बाद देखिए हमें इस तरह से ये करके फिर हमें अच्छे से डोरी को टाइट कर लेना है। करने के बाद हम इसको देखिए कॉर्नर को हमें इससे बांध देना है अच्छे से टाइट करके।
तो यहाँ पे मैं इसको गांठ लगा दूँगी और इसको अच्छे से टाइट करके और जो हमने फर्स्ट में डोरी डाली थी वहाँ से हम इसको फिर से खींच लेंगे ताकि क्या है ये अच्छे से सेट हो जाए। तो देखिए इस तरह से मैं करके पूरे को अच्छे से सेट कर रही हूँ। और अब हमें इसको कॉर्नर को कट करके यहाँ पे हम इस पर बाँध देंगे। देखिए इस तरह से तो टाइट करके हमें ये बाँध देना है और ये हमारा एक तैयार है। तो अब हम इसका यूज़ कहाँ पर करेंगे? तो देखिए अभी कपड़े सुखाने का झंझट बहुत ही ज़्यादा रहता है, बरसात का मौसम है, बार बार में हमें कभी बाहर सुखाना होता है, कभी हम अंदर लेके आते हैं और अगर कपड़े सूख भी जाएं बाहर तो वो अच्छे से नहीं सूखते हैं और बहुत ही गंदी सी एक बदबू आने लगती है। और ख़ास तौर पर ये जो सॉक्स होते हैं तो इनमें बहुत ही ज़्यादा बदबू आने लगती है। तो इसको हम देखिए इस तरह से छोटा सा एक जुगाड़ बना के और इसके ऊपर हम ये सुखा देंगे। तो बहुत यूज़फुल ट्रिक है फ्रेंड्स। इस तरह से देखिए छोटे छोटे जो कपड़े होते हैं, हैंकी होती है, वो हम इस पे सुखा सकते हैं। और हमारे पास देखिए इस तरह के जो स्टैंड होते हैं ऐसे ही पड़े होते हैं, उनका हम यूज़ नहीं कर पाते हैं। तो आप देखिए छोटे छोटे कपड़े सुखाने में इसका यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए मैंने अच्छे से इसको बांध लिया है और फिर जो भी मेरे सॉक्स है, हैंकी है, वो सारे मैं देखिए इसके अंदर डाल दूँगी। तो इससे क्या होता है कि अगर धूप निकल जाए तो भी हम इसको पकड़ के बाहर रख देते हैं धूप में। और अगर बरसात आने लगे या फिर शाम का मौसम होता है एकदम ऐसे सीलन वाला, तो हम अंदर लेके आएंगे। तो ये हमें बार बार में इधर उधर कपड़े को डालना नहीं पड़ेगा और एक ही जगह पे हमारे देखिए ये वाले कपड़े सूख जाएंगे। तो बहुत यूज़फुल है। इस तरह से देखिए बच्चों को भी आसानी होगी कपड़े लेने में, रखने में। तो अगर आपको ये आइडिया पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे ज़रूर ट्राई करें। और बरसात का मौसम है, ये वाला जो जुगाड़ है ये आपके बहुत ही काम आएगा, ज़रूर इसे ट्राई करें। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों और परिवार को साथ ज़रूर से शेयर कर दें ताकि उनके लिए भी ये आइडिया हेल्पफुल रहे। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला tips. यहाँ मैंने जीरे को देखिए मिक्सी के जार में ग्राइंडर किया है और अब मैं एक डब्बे में इसको डालूंगी। तो इस तरह के जो डब्बे होते हैं इनका देखिए मुंह छोटा होता है और जब भी हम जीरा डालते हैं, कोई भी इसकी जगह पे सामान होता है, मसाला होता है, तो हमें बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है। और हम देखिए इस तरह से चम्मच से डालते हैं तो थोड़ा बहुत ये गिर जाता है। तो अभी के टाइम में देखिए जीरा इतना महंगा हो रखा है, चार सौ पाँच सौ रुपये किलो आ रहा है जीरा। तो इसको हमें ऐसे वेस्ट नहीं करना है। और तो देखिए इसके लिए मैं एक छोटी सी tips देना चाहूँगी। यहाँ पे देखिए मैंने लिया है एल्युमिनियम पेपर। तो इसको हमें देखिए इस तरह से करना है। इससे हमारा एक छोटा सा जुगाड़ है, लेकिन बहुत ये काम का है। अगर कोई भी हमें सामान डालना होता है, मसाला डालना होता है तो आप इस तरह से डाल सकते हो बहुत ही आसानी से। ये हमने देखिए बना लिया है और अब हम देखिए जीरा डालेंगे तो बिल्कुल भी हमारा जीरा क्या है, बाहर नहीं गिरेगा। तो बहुत यूज़फुल ट्रिक है। इस तरह से आप कोई भी मसाला डाल सकते हो छोटे से बॉक्स मुँह वाले जो डब्बे होते हैं उसमें। तो आई होप आपको ये टिप पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर करें। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला यूज़फुल tips. तो यहाँ पे देखिए मैंने ये लिए हैं सॉस के बोतल। तो अलग अलग फ्लेवर के हम लेके आते हैं, फ्रिज में रखते हैं और फिर जब यूज़ करना हो तो हम आधे घंटे पहले इसको निकाल के रख देते हैं। रखने से आपने देखे होंगे कि इसका जो ये पेपर होता है वो गीला हो जाता है और इसकी जो डेट होती है वो भी क्या है, मिटने लगती है। तो हम इसको कैसे सेफ रखेंगे ताकि हमारी ये जो डेट लिखी हुई है वो मिटे ना। तो इसके लिए हम लेंगे ट्रांसफ़र ये वाली जो टेप और इसको हम थोड़ा सा टुकड़ा कट करके जहाँ पर देखिए डेट लिखी हुई है वहाँ पे हम इसको लगा देंगे। अब ये बिल्कुल भी देखिए मिटेगी नहीं और हमें अच्छे से पता हो जाएगी। तो बहुत यूज़फुल टिप है, ज़रूर इसे ट्राई करें। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला usefultips. तो देखिए जब भी बच्चे पढ़ाई करते हैं उनको प्यास बहुत जल्दी लगती है और बोलते हैं कि मम्मा मेरे लिए पानी लेके आओ। तो जब भी हम पानी लेके आते हैं तो कभी कभार ऐसा होता है कि पानी क्या है बुक के ऊपर गिर जाता है, फिर जल्दी से हमें इसको साफ़ करना होता है, लेकिन हम समझ में नहीं आता है कैसे इसको साफ़ करें। तो यहाँ पे देखिए हम ले सकते हैं ये वाला जो पेड़ होता है वो ले लीजिए और इसको अच्छे से देखिए आप इस तरह से रखोगे पानी के ऊपर तो ये पूरा पानी ऑब्जर्व कर लेगा और बिल्कुल भी इधर उधर नहीं फैलेगा। तो बहुत यूज़फुल टिप है, ज़रूर इसे ट्राई करें। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला टिप। यहाँ मैंने देखिए बरा ली है और जब भी हम नया बरा खरीदते हैं तो इसकी जो लास्टिक होती है वो बहुत ही ज़्यादा टाइट रहती है। और अभी के टाइम गर्मी है तो गर्मियों में अगर हम नई बरा पहनेंगे तो क्या होता है कि हमारे जो बॉडी पे खुजली आने लगती है और एकदम इस तरह की लाइन सी जम जाती है, तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है। तो सबसे पहले यही बात रहेगी कि अगर आपको बरा पहनी है तो आप पुरानी ही पहनिएगा गर्मियों में, और अगर आपके पास गर्मियों में पुरानी वाली बरा नहीं है पहनने के लिए तो आप क्या है कि अगर नई बरा पहने तो ये जो लास्टिक है वहाँ पे आप कोई सा भी टेलकम पाउडर डाल दीजिए। और देखिए जब हम इस तरह से लगाते हैं तो ये पूरे में अच्छे से नहीं लगता है, तो उसके लिए हम लेंगे ये वाला जो पेड़ होता है वो ले लीजिए और इससे अच्छे से हम इस तरह से फैला लेंगे। तो देखिए इससे ये पूरी इलास्टिक में लग जाता है। बहुत ही यूज़फुल टिप है, ज़रूर इसे ट्राई करें। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में आपको सबसे usefultips कौन सी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।